हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप सभी बहुत अच्छे होंगे एंड मेरे वीडियोस का थ्रू आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल रही होगी। तो दोस्तों, आप जैसे कि जानते हो कि अभी हम सीख रहे हैं price action trading and ये price action trading का पार्ट नंबर एट है। इससे पहले अगर आप पार्ट सेवन तक देखे नहीं हो तो आप सिंपली जाके देख लो, वरना हो सकता है बहुत कुछ आपको समझ में ना आए। तो बेसिकली आज के इस वीडियो से मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही profitable trading strategy के बारे में। इसे यूज करके आप चाहे फॉरेक्स में, क्रिप्टो में, स्टॉक में या कमोडिटी में किसी भी टाइप्स का मार्केट में ट्रेड करके 80 से 80, 95% तक आपको एक्यूरेसी इस स्ट्रेटेजी से मिल सकता है। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहिए। बहुत ही सिंपली मैं आपको बताने का कोशिश करूंगा ताकि begginners भी बहुत ही अच्छे से समझ पाए। एंड मैं आपको वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि इस वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिए। मैं एक टारगेट रखता हूं 50 लाइक्स का एंड मुझे पूरा उम्मीद है कि आप बहुत ही जल्दी इस लाइक्स को कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट किया जाए। तो दोस्तों बेसिकली इस स्ट्रेटजी में हम यूज करेंगे बोलिंगर बैंड का एंड उसके साथ साथ दो price action Chart pattern का, double top and double bottom. दोनों ही Chart pattern का एक डिटेल्स वीडियो बना के रखा हुआ है। तो प्रीवियसली जितने भी Price Action series का वीडियोज है आप काइंडली जाके देख लीजिए, वरना बहुत कुछ आपको समझ में नहीं आ सकता है। तो पहले आपको बता दें कि बोलिंगर बैंड एक बहुत ही पॉपुलर टेक्निकल इंडिकेटर्स है एंड अगर आप जैसे ही बोलिंगर बैंड को सेट करेंगे अपने टर्मिनल में तो आज आप कुछ इस तरीके से देख पाएंगे। ऊपर का जो लाइन है इसे आप कह सकते हो अपर बैंड, मिडिल का लाइन को कह सकते हो मिडिल बैंड एंड नीचे का लाइन को आप कह सकते हो लोअर बैंड। बेसिकली मिडिल का जो लाइन है वो बेसिकली एक एसएमए है, यानी सिंपल मूविंग एवरेज है एंड बाय डिफॉल्ट 20 पीरियड का एसएमए सेट रहता है। एंड जो upper band and lower band है वो इस एसएमए का स्टैंडर्ड डिविएशन है। तो स्टैंडर्ड डिविएशन क्या है, कैसे कैलकुलेट होता है, अगर आप begginners तो कुछ भी आपको जानने का आवश्यकता भी है नहीं, क्योंकि जितने भी सेटिंग्स यहाँ होता है वो ऑटोमेटिकली हो जाता है, उसके लिए आपको मैनुअली कुछ कैलकुलेशन का आवश्यकता नहीं होता है। तो बेसिकली आपको बता दें कि अब बहुत कोई कहेंगे कि बोलिंगर बैंड से अगर वो जब ट्रेड करते हैं उनको उनका जो स्टॉप लॉस है वो हिट हो जाता है। तो ऐसे में सिर्फ बोलिंगर बैंड नहीं, आप सिर्फ और सिर्फ एक इंडिकेटर्स के ऊपर भरोसा करके अगर ब्लाइंडली ट्रेड करेंगे तो फिर मोस्ट ऑफ द टाइम आपका स्टॉप लॉस ही हिट होगा। इंडिकेटर्स से हमें सिर्फ और सिर्फ मार्केट का दिशा पता चलता है। एक सिंपल सा कोई इंडिकेटर आपको जो है ज्यादा दिन तक प्रॉफिट नहीं दिला सकता है, हर बार प्रॉफिट नहीं दिला सकता है। तो चलिए स्ट्रेटजी का और बढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो आपको बोलिंगर बैंड को सेट कर लेना है एंड उसके बाद चलिए जान लेते हैं कि अगर बोलिंगर बैंड में आपको एक एम टाइप या फिर डबल टॉप Chart pattern मिले तो उस टाइम पे आपको कैसे ट्रेड करना है। तो सबसे पहले तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये जो पैटर्न आप देख रहे हो एक डबल टॉप Chart pattern का त्राई है। यहाँ पर आप देख रहे हो कि पहला जो टॉप है वो बनाया है एंड यहाँ पर आप जो देख रहे हो कि दूसरा जो सेकंड टॉप है वो बनाया है एंड उसके बाद मार्केट ने कंटिन्यूअसली जो है डाउन ट्रेंड का तरफ मार्केट ने गया है। तो आपको बता दें कि जब भी आप डबल टॉप Chart pattern को देखेंगे तो आपको देखना है सबसे पहले जो पहला टॉप है वो जो है ऊपर का जो अपर बैंड है उसे टच करेगा या टच करके ऊपर का तरफ में जाएगा। ये रहा पहला कंफर्मेशन। सेकंड कंफर्मेशन आपको देखना है जो सेकंड टॉप है वो जो मार्केट का अपर बैंड है उसे टच नहीं करना चाहिए। हो सकता है कि जो फर्स्ट टॉप है उसके बाद सेकंड टॉप फर्स्ट टॉप को बीट करके ऊपर चला जाए, लेकिन कभी भी जो सेकंड टॉप है ये वो अपर बैंड को टच नहीं करेगा। तो ये रहा सेकंड कंफर्मेशन। फर्स्ट कंफर्मेशन जो अपर बैंड है इसे पहला टॉप टच करके ऊपर जाएगा या टच करेगा एंड सेकंड कंफर्मेशन जो सेकंड टॉप है ये अपर बैंड को टच नहीं करना चाहिए। एंड उसके बाद आपको थर्ड कंफर्मेशन क्या लेना है ना, थर्ड कंफर्मेशन आपको लेना है जो सेकंड टॉप का हाईएस्ट कैंडल है, टॉप कैंडल है, उस कैंडल का जो क्लोजिंग पॉइंट है उस पॉइंट का नीचे एक बियरिश कैंडल, एक जो है बियरिश या रेड कैंडल बनना होगा फुल बॉडी के साथ। अगर ये बन गया तो आपको थर्ड कंफर्मेशन मिल गया। एंड लास्ट आपको कंफर्मेशन क्या देखना है कि जब फुल बॉडी एक बियरिश कैंडल मिले एंड मिडिल बैंड को क्रॉस करे, उस टाइम पे आपको इस पोजीशन से ओपन करना होगा, जो है आप शॉर्ट सेलिंग कर सकते हो या एक सेल का पोजीशन को ओपन कर सकते हो इस पोजीशन से। तो पहला कंफर्मेशन आपको पहला जो एक टॉप बनाना होगा एंड अपर बैंड को टच करना होगा या इसको ऊपर जाना होगा। सेकंड कंफर्मेशन आपको देखना होगा सेकंड जो टॉप रहेगा उस टॉप को जो है कभी भी जो अपर बैंड है उसे टच नहीं करना होगा। इससे क्या आपको समझ में आता है कि मार्केट का जो बुलिश ट्रेंड था वो पहले से कम हो चुका है, यानी मार्केट में बायर्स पहले से कम हो चुका है। एंड थर्ड कंफर्मेशन है कि जो टॉप का कैंडल है उसके बाद का कैंडल को ओपन होना होगा प्रीवियस कैंडल का क्लोज पॉइंट से नीचे। And at the last fourth confirmation है कि जो मिडिल लाइन है इसे मार्केट को क्लोज करना होगा, कैंडल को क्लोज क्रॉस करना होगा या ब्रेक करना होगा। इसके बाद इस पोजीशन से आप एक fresh open position, fresh sell का पोजीशन को ओपन कर सकते हो। एंड अब बात कर लेते हैं कि आपको टेक प्रॉफिट कहाँ रखना है। तो आपका फर्स्ट टारगेट होगा जो लोअर बैंड है उस पोर्शन में, यानी इस पोर्शन में आपका जो है पहला टारगेट होगा टेक प्रॉफिट का। लेकिन बोलिंजर बैंड को यूज करके जब भी आप कोई Price Action Pattern में ट्रेड करेंगे तो आपको ध्यान रखना है अगर जो लोअर बैंड है इसे टच करते हुए मार्केट नीचे का तरफ गया, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर बहुत बार लोअर बैंड को टच किया, तो फिर आप सोच सकते हो कि मार्केट में बहुत ज़्यादा बियरिश ट्रेंड चल रहा है, बियरिश मार्केट बहुत ज़्यादा बियरिश है। तो ऐसे में आपको प्रॉफिट को तब बुक नहीं करना चाहिए, आपको और कुछ टाइम वेट करना चाहिए एंड और कुछ टाइम बाद आपको प्रॉफिट को बुक करना चाहिए। जब तक मार्केट में कोई भी ट्रेंड रिवर्सल कैंडल ना मिले तब तक आपको अपना ट्रेड को होल्ड करके रखना चाहिए। एंड जब तक आप देखेंगे कि लोअर बैंड को टच करते हुए मार्केट जाएगा तब तक आपको ट्रेड को होल्ड करके रखना चाहिए, इससे आपको काफी अच्छा फायदा हो सकता है। एंड अगर स्टॉप लॉस का बात करें तो ऐसे में स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो जो अपर कैंडल, जो हाईएस्ट कैंडल था यानी सेकंड टॉप का जो कैंडल था उस कैंडल का ऊपर में, यानी इस पोजीशन में आप स्टॉप लॉस को लगा सकते हो। लेकिन ये डिपेंड करता है आप कौन सा रिस्क टू रिवार्ड रेशियो में ट्रेड करते हो उसके ऊपर। अगर आपका रिस्क टू रिवार्ड रेशियो और ज्यादा है तो उस टाइम पे आप अपने हिसाब से स्टॉप लॉस को सेट कर सकते हो। तो ऐसे में जो है इस स्ट्रेटजी को फॉलो करके आप ट्रेड कर सकते हो, बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट मिलेगा अगर आपको बोलिंगर बैंड में एम टाइप का या डबल टॉप का Chart pattern मिले। लेकिन आपको जो चार कंफर्मेशन मैंने बताया, चारों के चार कंफर्मेशन को आपको सबसे पहले देखना है, उसके बाद ही आपको ट्रेड को ओपन करना होगा। तो दोस्तों चलिए अब, अब हम देखते हैं कि अगर बोलिंगर बैंड के भीतर आपको डबल बॉटम Chart pattern मिलता है तो फिर आपको कैसे ट्रेड करना है। तो दोस्तों स्ट्रेटेजी लगभग सेम ही है, सिर्फ आपको जो है आप जैसे कि जानते हो कि डबल टॉप Chart pattern का ऑपोजिट रहता है डबल बॉटम Chart pattern, यानी काफी हद तक डब्लू का तरह रहता है। तो यहाँ पर आप जीबीपी यूएसडी का सेम वन आवर का चार्ट में देख पा रहे हो कि एक बहुत ही fresh double bottom chart pattern हमें मिल चुका है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि फर्स्ट जो बॉटम है वो हमें मिला है एंड यहाँ पर देख रहे हो हमें सेकंड बॉटम मिल चुका है। तो पहला कंफर्मेशन आपको देखना है कि फर्स्ट बॉटम जो लोअर बैंड है उसे टच करना होगा या टच करके उसके बाहर जाना होगा, एंड सेकंड बॉटम जो है लोअर बैंड को टच नहीं करेगा। यहाँ आप देख पा रहे हो कि जो शैडो है वो टच किया है लोअर बैंड को, लेकिन जो कैंडल का बॉडी है वो टच नहीं किया है। तो आपको बता दें कि जब भी आपको सेकंड कंफर्मेशन मिलेगा, यानी जो नंबर टू बॉटम है, सेकंड बॉटम है, वो अगर लोअर बैंड को टच नहीं करे तो फिर आप सोच सकते हो मार्केट का जो बहुत ज़्यादा बियरिश ट्रेंड था वो काफ़ी हद तक खत्म हुआ है एंड ये धीरे धीरे जो है इसके बाद बुलिश ट्रेंड का तरफ जा सकता है, यानी बियरिश ट्रेंड पहले से बहुत ज़्यादा खत्म हुआ है। तो सेकंड कंफर्मेशन अगर आपको मिल जाए उसके बाद आपको देखना है जो लोएस्ट कैंडल है, सबसे लो कैंडल है, उसके बाद का जो कैंडल है वो बनना होगा एक बुलिश कैंडल, एंड उसके बाद का जो कैंडल है उसे बनना होगा जो है उसे ओपन होना होगा प्रीवियस कैंडल का क्लोज पॉइंट का ऊपर। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये जो लोएस्ट कैंडल है इसके बाद दो फुल बॉडी कैंडल नहीं बना है एंड उसके बाद जो थर्ड नंबर का कैंडल बना है एक फुल बॉडी कैंडल एंड ये ओपन हुआ है प्रीवियस कैंडल का क्लोज पॉइंट का ऊपर में। तो इसी तरह आपको थर्ड कंफर्मेशन भी यहाँ पर मिल गया है। एंड फोर्थ कंफर्मेशन आपको देखना है कि जो मिडिल का बैंड है, मिडिल का बैंड को क्रॉस करके ब्रेकआउट करके मार्केट को ऊपर का तरफ जाना होगा। एंड जैसे ही मार्केट फुल बॉडी कैंडल का साथ मिडिल का जो बैंड है इसे क्रॉस किया तो उस पोजीशन में आपको इस पोजीशन से ओपन करना है एक बाई का फ्रेश पोजीशन। तो इसके बाद आपका फर्स्ट टारगेट होना चाहिए अपर बैंड, यानी अपर बैंड जो आप देख पा रहे हो अपर बैंड तक आपका होना चाहिए फर्स्ट टारगेट, यानी इस पोजीशन में आपको लगाना है आपका फर्स्ट टेक प्रॉफिट। लेकिन उसी पहले का तरह ही मैं आपको बता दूं कि अगर बोलिंगर बैंड का अंदर आप बोलिंगर बैंड को यूज करके आप ट्रेड करते हो एंड अपर बैंड को टच करते हुए मार्केट ऊपर का तरफ जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि कंटिन्यूअसली अपर बैंड का ऊपर ही कैंडल बना है, इसे टच करके या कभी-कभी इसके बाहर भी मार्केट चला गया है। उस टाइम पे आपको टेक प्रॉफिट नहीं लगाना है, अपना प्रॉफिट को बुक नहीं करना है, आपको वेट करना है। हो सकता है उस जो है इससे आपको और ज़्यादा फायदा मिल जाए। एंड जब तक आपको कोई ट्रेंड रिवर्सल कैंडल ना मिले तब तक आपको कंटिन्यूअसली अपना जो ट्रेड है उसे होल्ड करना है एंड आपको वेट करना है, प्रॉफिट आपको बुक नहीं करना है। एंड स्टॉप लॉस का अगर बात करें तो आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो जो लोएस्ट कैंडल था उस कैंडल का जो लोअर जोन है, लोअर शैडो कह सकते हो या लोअर पॉइंट कह सकते हो, उस पॉइंट का नीचे आपको लगाना है स्टॉप लॉस। ऐसे में रिस्क टू रिवार्ड रेशियो का यूज करके आप लगा सकते हो। आप जो भी risk to reward ratio use करते हो उसके हिसाब से भी आप जो है अपना स्टॉप लॉस को लगा सकते हो। अगर आप लंबे टाइम का ट्रेडर हो तो उस टाइम पे आप और भी नीचे स्टॉप लॉस का यूज कर सकते हो। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे ट्रेड करना है Bollinger band and price action को यूज करके। मैं आप सबको कहूंगा कि आप बैक टेस्ट कर लीजिए, जो भी स्ट्रेटजी मैंने आपको बताया अगर आप बैक टेस्ट करेंगे तो देखेंगे 10 में से 8 टाइम जो है टेक प्रॉफिट हिट हो रहा है एंड आपको प्रॉफिट ही मिल रहा है। तो स्ट्रेटजी आपको कैसे लगा नीचे आप कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप हमारे चैनल का न्यू व्यूअर्स हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।